हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ ब्रेड का बहुत ही चटपटा सा नाश्ता। आपने इस रेसिपी को कभी नहीं बनाया होगा। आप दो पीस ही ब्रेड से ना बहुत ही अच्छी सी रेसिपी, ढेर सारी रेसिपी आप इसे तैयार कर सकती हैं। तो सबसे पहले हमें ब्रेड लेना है और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ शेज़वान चटनी। आप इस चटनी से आप एक बार बना करके देखिएगा, बहुत ही अच्छा सा स्पेशल सा टेस्ट आ जाता है। और अगर आपके पास ये चटनी शेज़वान सॉस या चटनी ना हो तो आप क्या करें ना, टोमेटो केचप लगा लीजिएगा। अगर वो भी नहीं है तो आप ग्रीन चटनी यानी कि धनिया पुदीने वाली चटनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरीके से ना आप को लगा लेने हैं, उसके बाद इसकी कटिंग करनी है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, इसके पतले पतले स्लाइस कट कर लेंगे, ठीक है। तो आपको अगर स्क्वायर में शेप करना हो कटना तो आप उसे स्क्वायर में भी कट कर सकती हैं। तो लेकिन इस तरीके से आप नाश्ते अगर बनाती हैं ना तो देखने में भी बहुत ही बेहतरीन लगती है और खाने में तो बिल्कुल यमी लगती है, बिल्कुल क्रिस्पी और खस्ता बन के तैयार हो जाएगी। तो जितनी भी आपको ब्रेड के नाश्ते बनाने हो ना, इसी तरीके से आपको पहले कट कर लेने हैं। तो मैंने यहाँ पर एक पीस और भी ब्रेड को लेकर के कट कर लिया है। तो इस तरीके से हमारे तीन पीस ब्रेड के ये नाश्ते बनने जा रहे हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कितना सारा पीस बन के तैयार हो गया है। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। अब यहाँ पे देखिए दो पीस मैंने बड़े साइज़ के मैंने प्याज लिया था, जिसे मैंने पतले पतले स्लाइस में कट करके हाथों से इस तरीके से क्रश कर लेना है, ठीक है, ताकि इसके जो लच्छे है ना बिल्कुल खुल करके निकल जाएंगे। अब एक पीस हरी मिर्च मैंने ली है और इसमें मैंने डाल दी है। तीखा आप अपने हिसाब से रखिएगा, जितना तीखा आपको पसंद हो उतना ही डालिएगा। अब यहाँ पे क्या करना है कि टेस्ट के हिसाब से, यानी कि वन फोर टी स्पून मैंने यहाँ पर डाला है नमक, तो नमक टेस्ट के हिसाब से ही डालिएगा। वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और वन फोर टी स्पून मैं यहाँ पर मिर्च पाउडर का भी यूज़ कर रही हूँ। तो चिली फ्लेक्स वगैरह हो तो वो भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। और वन फोर टीस्पून यहाँ पर साबुत मैंने ज़ीरा लिया है और वन फोर टी स्पून मैंने धनिया लिया है। धनिया को हाथों से अच्छे से क्रश करके लिया है थोड़ा सा, तो इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही अच्छा आता है इस नाश्ते में। और थोड़ा सा मैंने हींग डाल दिया है और वन फोर टी स्पून ही मैंने यहाँ पर चाट मसाला का भी यूज़ किया है, क्योंकि चाट मसाला डालने से ना इसका फ्लेवर जो है बहुत ही अच्छा सा आ जाता है। अगर चाट मसाला नहीं है तो अमचूर पाउडर हो तो वो आप डाल दीजिए, या तो फिर आप लेमन जूस गार के डाल सकते हैं। अब यहाँ पे धनिया की पत्ती डाल देना है और इसे अच्छे से मिक्स करके इसे साइड में रखेंगे। तो चलिए इसे हम साइड में रख लेते हैं और मैं यहाँ पर दूसरा बॉल का यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें करना क्या है कि आपको ना यहाँ पर चार से पाँच चम्मच बेसन लेना है। तो बेसन को बिल्कुल अच्छे से छान लेना है, तो मैंने यहाँ पर छान करके ही लिया है। तो यहाँ पर बेसन ले लिया मैंने और अब इस नाश्ते को मैं क्रिस्पी और करारा बनाऊंगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे ना, हमें यहाँ पर चावल का आटा का यूज़ करना होगा। तो चावल का आटा यहाँ पर मैंने दो चम्मच यूज़ किया है बस। इससे जो आपके नाश्ते बनेंगे ना बहुत ही करारी बनेगी। अब इसमें डाल दीजिए आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आप अदरक नहीं खाते हैं तो सिर्फ आप लहसुन डाल सकते हैं। अब इसमें डाल दीजिए वन फोर टी स्पून अजवाइन। इससे जो है टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है एक बार। उसके बाद क्या करेंगे हम ना, थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी डालेंगे और इसका एक बैटर हमें तैयार करना है। तो पानी जो है बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, नहीं तो ये जो है ना बिल्कुल लिक्विड सा हो जाएगा। लेकिन इसमें चावल का आटा भी पड़ा है ना, तो चावल का आटा थोड़ा सा ना पानी को एब्जॉर्ब करती है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालने के बाद आपको क्या करना है ना, इसे एक से दो मिनट इसे अच्छे से फेंट लीजिएगा, क्योंकि फेंटना बहुत ज़रूरी है। फेंटेंगे जितना ना उतना ही फ्लफ़ी नाश्ता आपका बनके तैयार हो जाएगा। तो इसे इस तरीके से आपको पहले फेंट लेना है, उसके बाद पानी की ज़रूरत पड़े तो आप यहाँ पर फिर पानी डाल दीजिएगा। अब हमें करना क्या है कि ये जो मैंने प्याज में जो मश-, मसाले सभी डाले थे ना, अब इस मसाले वाले प्याज को इसमें हमें ट्रांसफ़र कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से अब इसमें मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसे क्या करेंगे, अच्छे से हम एक बार मिक्स कर देंगे। अब ये जो हमारा नाश्ता बनने जा रहा है ना फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा सा, बहुत ही क्रिस्पी और करारा बनेगा। अब इसमें एक्स्ट्रा हम ऑयल डालेंगे ना, तो इससे आपके जो नाश्ते बनेंगे ना बिल्कुल कुरकुरे से बनेंगे। तो ऑयल डालने के बाद इसे आप एक चम्मच ही डालना है और इसे मिक्स कर लीजिए। अब चलते हैं गैस की तरफ, इसे हम किस तरीके से हम फ्राई करने वाले हैं वो देखिए। एक पीस लीजिए आप, इस तरीके से इसमें डीप करना है और इस तरीके से प्याज में के लच्छों से इसे अच्छे से कोट करना है। अब ऑयल में आपको डाल देना है इस तरीके से। तो इस तरीके से ये देखिए, तो ये जो है ना, ये क्या, इसे आप क्या नाम देंगे, ब्रेड पकौड़ा देंगे, ब्रेड के क्या, कौन सा ये नाश्ता बन के तैयार हुआ है फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बताएंगे। तो इस तरीके से आप ना सभी नाश्ते को इसी तरीके से आपको फ्राई करना है। गैस का फ्लेम ना मीडियम कीजिएगा। मीडियम रख रहने के बाद ना एक साइड से जब आपका गोल्डन ब्राउन हो जाएगा हल्का फुल्का, उसके बाद ही आपको यहाँ पर फ्लिप कर देना है। इस नाश्ते को ना बहुत ही मतलब कि ये कम समय में बहुत ही अच्छा सा कुरकुरा सा नाश्ता तैयार हो जाता है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा, आपको ना बहुत पसंद आएगी। तो इस तरीके से अलट पलट करके इसे आपको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। उसके बाद ही आपको यहाँ निकाल लेना है। बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार हुई है। एक्स्ट्रा ऑयल जो है बिल्कुल अच्छे से निकाल लेना है। तो बाकी नाश्ते जो है ना इसी तरीके से आपको फ्राई कर लेने हैं।
तो आज की रेसिपी अच्छी लगी दोस्तों तो please like, share and subscribe ज़रूर से करें। इस रेसिपी को ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों में, अपने फैमिली में। तो सभी नाश्ते हमने इसी तरीके से फ्राई करके निकाल लिया है। तो आपने देखा फ्रेंड्स कि ये तीन पीस मात्र ब्रेड है और ब्रेड के नाश्ते कितने ढेर सारे बन के तैयार हो चुके हैं। चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।